अखिल भारतीय प्रबंधन संघ के 25वें दीक्षांत समारोह में उपस्थित प्रोफेसर अनिल सहस्रबुद्धे जी, अध्यक्ष एआईसीटी, श्री संजय किर्लोस्कर जी, जो इस पूरी संस्थान के केंद्र बिंदु में बनकर बहुत लंबे समय से अपना बड़ा योगदान दे रहे हैं, श्री हर्षपति सिंघानिया जी, श्री सी के रंगनाथन जी, डॉक्टर भीम राय मैत्री जी, रेखा सेठी जी जो डीजी हैं संस्थान के, डॉक्टर राज अग्रवाल जी, अभी सभी फैकल्टी, सभी अभिभावक, सभी छात्र छात्राएं, उपस्थित सभी जो मुझसे जुड़े हुए हैं और ये संस्थान के साथ बहुत लंबे समय से आ, अपना जुड़ाव रखे हुए हैं और इस संस्थान से, इस अखिल भारतीय प्रबंधन संघ से जुड़े सभी जितने भी संस्थाएं हैं उनके प्रमुख और उनके सभी फैकल्टी, सभी उपस्थित छात्र और छात्राओं, आज 25 वर्ष 25वां दीक्षांत समारोह है और अपनी इस यात्रा में इस संस्थान ने जिस तरीके से अभी संजय जी ने जिन बातों को कहा है और उससे पहले मैं अनिल सहस्रबुद्धे जी को भी सुन रहा था। आ, मैं बधाई देने के लिए आया हूँ उन छात्र और छात्राओं को जिन्होंने आज अपने सघन कोशिश के बाद अब जिन्होंने अनवरत साधना और पढ़ाई के बाद आज एक मुकाम को हासिल किया है और आज उनको इस दीक्षांत समारोह में सत्रह पीएचडी और 616 डिप्लोमा, आठ सौ छसठ सर्टिफिकेट और पांच गोल्ड मेडल जिनके हाथों में आज उपलब्ध हो रहे हैं, वो ऐसे छात्र और छात्राएं हैं जो स्वयं ही इस तरीके के प्रबंधन के क्षेत्र से जाकर के एक योद्धा के रूप में अब पूरी शिक्षा प्राप्त करने के बाद पूरे मैदान में जा रहे हैं। मैं आज उन सभी छात्र छात्राओं को शुभकामना और बधाई देने के लिए आपके बीच आया हूं और इस संस्थान से जुड़े सभी प्रबंधन जो पहले रहे हैं, जो वर्तमान में हैं, उन सभी को मैं धन्यवाद भी देना चाहता हूँ कि बिना किसी स्वार्थ के एक मिशन मोड में जिस तरीके से इस संस्थान को चलाने का मन आप सबने बनाया है, आप अपना समय देते हैं, अपना संसाधन भी देते हैं और अपना विज़न भी देते हैं और उसको मिशन में मिला करके उस अभियान को आगे भी बढ़ाने की आप हमेशा ताकत के साथ खड़े हुए हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इसमें छात्र तो बधाई के पात्र हैं, उसके प्रबंधन से जुड़े लोग भी बहुत बधाई के पात्र हैं। मेरे छात्र और छात्राओं, आप आज डिग्री लेकर के, डिप्लोमा लेकर के, सर्टिफिकेट लेकर के, पीएचडी का लेकर के आप अब मैदान में जाने वाले हैं। आपके सामने अब एक नई चुनौती आने वाली है। अभी तक तो एक ही था कि हमने मेहनत करनी है और किसी बड़े स्थान तक अपनी प्रतिभा को उस शिखर तक पहुंचाना है, जब हम बहुत अच्छा हमको रिजल्ट मिले, हमको शोध और अनुसंधान में बहुत आगे हम जाएं, हमारा डिप्लोमा हमको मिले, सर्टिफिकेट मिले। और मैं ये समझता हूँ कि आप आज बहुत सारे सवाल आपके मन में उभर रहे होंगे, एक और उत्साह उमंग होगी, स्वाभाविक कि आज आपके परिवार के लोग भी कितने खुश होंगे। और ये तो आपके जीवन में ये क्षण तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्षण है आपके जीवन के। ये वो क्षण है जो आपको याद कर करके आपकी जीवन की यात्रा को लगातार आगे करते रहेंगे, बढ़ाते रहेंगे, शिखर पर पहुंचने के लिए उत्साहित और प्रेरित करते रहेंगे। ये क्षण बहुत दुर्लभ क्षण है। ये वो सुख के क्षण हैं, ये वो खुशी के क्षण हैं, ये वो आनंद के क्षण हैं, ये वो प्रेरणा के क्षण हैं जो आपके जीवन में चट्टान की तरह एक आधारशिला बन करके आपको आगे बढ़ाते हैं। और इसलिए मैं आपको शुभकामना देने के लिए आया हूँ। आपके मन में बहुत सारी उमंगें होंगी, आपने बहुत सारे सपने संजोए होंगे, बहुत सारे सपने बुने होंगे और उन सपनों को जिनको आपने संजोया है, अब आप एक योद्धा के रूप में यहाँ से बाहर निकल रहे हैं मैदान में। आपकी पढ़ाई की असली जो अब परीक्षा है, ये तो केवल ये पाँच वर्ष की, सात वर्ष की, दस वर्ष की परीक्षा है, लेकिन अब तो जीवन की परीक्षा इस अध्ययन के साथ, इस अनुसंधान के साथ आपके जीवन की परीक्षा हर कदम पर आपको देनी है और हर कदम पर परीक्षा दे करके आपको शिखर तक, इस सफलता तक पहुंचना है। तो जो शिखर है सफलता का, अब वो आपके सामने है, वो आपका टारगेट है और जीवन का लंबा मैदान आपके पास है। आपका जो विजन है, उस विजन को आप मिशन में कैसे तब्दील करेंगे, जो समय है आप उसका प्रबंधन कैसे करेंगे, जो आपकी प्रतिभा है वो किस तरीके से उसको आगे निखार करके लाएँगे। और फिर आप तो मैनेजमेंट के छात्र हैं, जो अखिल भारतीय प्रबंधन संघ, जो अखिल भारतीय स्तर पर प्रबंधन का संघ है, जो मैनेजमेंट को सिखाता है, क्योंकि मैं समझता हूँ हर व्यक्ति का जीवन स्वयं मैनेजमेंट है। जिसका जीवन मैनेज नहीं है वो सब कुछ होते हुए बेकार है। एक व्यक्ति के पास बहुत सारा धन और दौलत होता है, लेकिन उसको मैनेज करने की क्षमता नहीं है, किस समय कहाँ पर क्या काम करना है, अपनी धनराशि को किस स्थान पर लगाना है, यदि वो मैनेजमेंट नहीं है। एक व्यक्ति बहुत प्रखर है, लेकिन उसकी अपनी प्रखरता का मैनेज करना नहीं आता कि उसकी कब कहाँ क्या उसने बोलना है और किन परिस्थितियों में उसको आगे बढ़ना है, तो भी बेकार हो जाता है, उसकी संपत्ति बेकार हो जाती है, इसकी प्रखरता बेकार हो जाती है। और ये जो प्रबंधन है किसी भी व्यक्ति के, यदि कोई प्रशासक है वो प्रशासनिक सेवा में तो निकलता है, लेकिन यदि उसको प्रबंधन के ये सूत्र यदि उसके मन और मस्तिष्क में नहीं है, 24 घंटे वो हर समय का प्रबंधन करना, व्यवस्थाओं का प्रबंधन करना, परिस्थितियों का प्रबंधन करना, यदि उससे चूकता है तो वो चाहे कितने ही प्रखर क्यों नहीं है, कितने बड़े पद पर बैठे रहने वाला व्यक्ति क्यों नहीं है, वो फेल हो जाता है। और इसलिए हर व्यक्ति का प्रबंधन कौन सा क्षेत्र है जिस क्षेत्र में प्रबंधन नहीं है, राजनीतिक, प्रशासनिक, सामाजिक, कौन सा क्षेत्र है, सभी क्षेत्रों में प्रबंधन महत्वपूर्ण कड़ी है। और इसलिए मैं आपको कहना चाहता हूं कि आप उस महत्वपूर्ण कड़ी के योद्धा हैं जो कुछ भी तब्दील कर सकते हैं, कुछ भी परिवर्तन कर सकते हैं। और फिर आज तो ये 25वां दीक्षांत समारोह में मुझे लगता है 25 वर्ष का ये दीक्षांत समारोह अपने भरपूर यौवन में है। आप उस भरपूर यौवन के सब इस संस्थान से निकल करके जा रहे हैं और ये देश यंग इंडिया ये 25 वर्षों तक, 30 वर्षों तक पूरी दुनिया में बिल्कुल यंग रहने वाला है। जो आपकी प्रतिभा है, जो आपका मैनेजमेंट है, जो आपकी शिक्षा है, जो आपका युवापन है, जो इस संस्थान के युवापन की जो प्रेरणा है, वो आपको किस शिखर तक पहुंचाएगी। इसी शुभकामना देने के लिए मैं आज आपके बीच आया हूँ। मुझे अच्छा लगा जब संजय जी अपनी बातों को कह रहे थे कि हम किस रूप में इस संस्था को बढ़ा रहे हैं, उठा रहे हैं, मिशन मोड में कर रहे हैं, बिना किसी स्वार्थ के बढ़ा रहे हैं, तो मुझे अच्छा लगा। इसकी ज़रूरत है और इसकी ज़रूरत है ऐसे लोग, जो लोग अपनी क्षमताओं का, अपनी प्रखरता का, अपने संसाधनों का उपयोग समाज के लिए करते हैं, राष्ट्र के लिए करते हैं, वो दूर तक ज़िंदा रहते हैं वो कभी मरते नहीं हैं। जो जो विचार है, जो काम है, वही ज़िंदा रहता है। बाकी तो मनुष्य का है। हम सब भारतवासी इस बात को खूब जानते हैं कि हमारी गीता में हमने कहा कि ये जो शरीर है, वो शरीर वो हमारे लिए मन मैनेजर है हमारा शरीर हमारी। हम, हमारा शरीर हमारे लिए मैनेजर है। तो किसका मैनेजर है? हमारी प्रतिभा का मैनेजर है, हमारी आत्मा का मैनेजर है, हमारी जो विजन है उसका मैनेजर है, हमारे जो मिशन है उसका मैनेजर है। वो जो शरीर है, आप इधर से दौड़ना है आपको तो वो इजाज़त दे रहा है। शरीर आपको मैनेज कर रहा है कि नहीं दौड़ना है, भागना है, अभी कुछ करना है तो ये करना है। तो लेकिन जो असली नियंता है वो है प्रबंधन का, वो वो है विचारों का, वो है उसी के समन्वय का। शरीर को गीता में कहा है वासांसी जीर्णानि यथा विहाय, ये जो शरीर है इसका कोई भरोसा नहीं कब किसको छोड़ के चला जाए। और जो उसके अंदर आत्मा है, इसलिए गीता को पूरी दुनिया मानती है। गीता को मानती है, उसका अलग दर्शन है। वो भारत के लोगों ने शरीर से कभी मोह नहीं पाला है, उसका कारण है गीता में कहा गया ये शरीर किस क्षण आपको छोड़ दे, इसे मोह नहीं करना चाहिए, इसके लिए हमको झूठ नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि वासांसी जीर्णानि यथा भी है, जिस तरीके से पुराने कपड़े को हम बदल करके नए कपड़ा धारण करते हैं, ऐसे ये आत्मा है, ये कभी भी आपको छोड़ जाएगी, लेकिन वह हमेशा अजर अमर है। उसी गीता में कहा कि नैनम छिंदन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः न चैनम क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुता। वो हमेशा अजर और अमर है। इस विचार के लोग हैं हम, और इसलिए पूरी दुनिया में ये देश विश्व गुरु कहा गया। अचानक नहीं, केवल एक विषय पर नहीं, ज्ञान विज्ञान अनुसंधान हर क्षेत्र में हमारा जीवन दर्शन बिल्कुल लग रहा है। आप, मैं युवाओं में कहना चाहता हूं, क्योंकि आप शोध करके निकल रहे हैं, आप डिग्री डिप्लोमा सर्टिफिकेट लेकर के अपने मैदान में जाने वाले हैं। कितने खूबसूरत देश में हम जन्म लेते हैं। मेरा भारत दुनिया में विश्व गुरु का कहलाता है। वो भारत जो कहें अयम निजा परोवती गणना लघुचेतसा मुदार शरता नाम तो वसुधैव कुटुंबकम। यह हमारा वसुधा हमारा कुटुंब है। कितना बड़ा विचार है, इतना बड़ा दुनिया में कोई सोच भी नहीं सकता। हम करते हैं उसको, और हम जो पूरे दुनिया को अपना जब परिवार मानते हैं, कुटुंब का मानते हैं, वसुधैव कुटुंबकम, विश्व बंधुत्व की भावना को लेकर चलते हैं, तो केवल भावना ही नहीं है, हम उस समाज के लिए सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्।
कि जब तक धरती पर एक भी प्राणी दुखी रहेगा मैं सुख का एहसास नहीं कर सकता। ये हमारा संकल्प। हम दुनिया के लिए पैदा हुए हैं, हम पूरी दुनिया को लीडरशिप देने के लिए पैदा हुए हैं, हम पूरी दुनिया के संकटों को हटाने के लिए पैदा हुए हैं। हम केवल अपने लिए पैदा नहीं हुए, अपने परिवार के लिए पैदा नहीं हुए। और इसलिए ये दुनिया में अद्भुत देश है मेरा देश भारत। और इसीलिए जो आपका प्रबंधन है, इस प्रबंधन की, इस शिक्षा को लेकर के आप, ये जो सोने की चिड़िया था मेरा भारत, आज भी तो है, भारत कोई अलग नहीं हुआ है, लेकिन जो विचार और जो दिशा और जो प्रबंधन और जिस तरीके से उस विचार के प्रवाह में हमको आगे बढ़ना था, आ, हमारी गुलामी ने तमाम थपेड़ों पर हमको पटका है, लेकिन आज हम स्वाधीन हैं। सैकड़ों वर्षों की गुलामी ने हमको हमारी जड़ों से अलग करने की कोशिश की। जो श्रेष्ठ भारत था, जो ऐसा भारत जिसमें तक्षशिला और नालंदा जैसे और विक्रमशिला जैसे विश्वविद्यालय थे, कौन दुनिया में प्रबंधन की डिग्री देता था, कौन ज्ञान विज्ञान और अनुसंधान में पूरी दुनिया में कौन सा ऐसा विश्वविद्यालय था? तक्षशिला और नालंदा और विक्रमशिला से पहले दुनिया में कौन सा ऐसा विश्वविद्यालय था? और यदि वो विश्वविद्यालय हमारी धरती पर थे और उन्हीं के बलबूते पर पूरी दुनिया में हम शिखर पर रहे, तो हमको इस बात को समझना पड़ेगा कि हर हालत में ये जो उनका प्रशासन था, जो उनका मैनेजमेंट था, जो उनकी शिक्षा थी, कितना बेहतर रहा होगा, आप समझ सकते हैं। और इसलिए आज हम स्वाधीन हैं, हम अपनी, अपनी जड़ों पर खड़े होकर के जो नई शिक्षा नीति आई है, उस नई शिक्षा नीति में भी हम यही कहते हैं कि हम मूल्य परक शिक्षा, हमारी जो आधारशिला है वो हमारे जीवन मूल्य है, उन जीवन मूल्यों पर आधारित शिक्षा को हम ज्ञान विज्ञान अनुसंधान नवाचार और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में शिखर को चूमेंगे, सारे विश्व की प्रतिस्पर्धा पर हम आगे आएँगे। और इस दिशा में ये आप जरूरी हैं, क्योंकि आप मैनेजमेंट के हैं। आपको तो मालूम है कि चाणक्य, इस देश में चाणक्य की नीति पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है। क्या नीति थी चाणक्य की? यह है प्रबंधन। किस चीज का प्रबंधन, कब, कहां, कैसे करना है, ये इस प्रबंधन के कारण, प्रबंधन से कोई भी शिखर को हम प्राप्त कर सकते हैं, कोई भी सफलता को हम अर्जित कर सकते हैं। और इसलिए मुझे आज खुशी है कि आप आज अपने दीक्षांत, ये दीक्षा का अंत का दिन केवल यहाँ से पढ़ाई का है, असली पढ़ाई तो अब शुरू हो गई, जो जीवन की पढ़ाई शुरू होनी है, हर कदम पर आपकी परीक्षा होनी है। मुझे भरोसा है कि जो पाठ्यक्रम होगा, जो आप ने व्यावहारिक रूप से अपने प्राप्त किया होगा, उसको एक योद्धा की तरह आप आगे बढ़ते चले जाएँगे। ये जो नई शिक्षा नीति आई है भारत की, यह आज़ादी के बाद भारत की शिक्षा नीति, जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई, वो अपने में अद्भुत है। मैं अभी अनिल सहस्रबुद्धे जी को सुन रहा था, उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को आपके साथ बांटा है और उन्होंने नई शिक्षा नीति में क्या क्या है इस चीज़ को भी कहने की कोशिश की है। कितनी खूबसूरती है उस नई शिक्षा नीति की, इसको भी बताने की कोशिश की है। वो जो नई शिक्षा नीति है, यदि सूत्र रूप में आप यदि उसको देखेंगे तो वो भारत केंद्रित भी है, वो प्रौद्योगिकी से युक्त भी है, वो ज्ञान विज्ञान अनुसंधान वाली भी है, वो नवाचार में भी आपको शिखर तक तक पहुंचाती है, वो विश्वास भी दिलाती है। आ, वो आ, जो मेरे देश के प्रधानमंत्री ने हमेशा कहा कि हमको हमको ऐसा भारत चाहिए जो स्वच्छ भारत, नया भारत के बारे में जब बार बार वो बोलते हैं कि मुझे एक नए भारत की संकल्पना मेरे मन में है, वो जो स्वच्छ भारत हो, स्वस्थ भारत हो, समृद्ध भारत हो, सशक्त भारत हो, जो आत्मनिर्भर भारत हो, श्रेष्ठ भारत हो और एक भारत हो। ये जो नया भारत है, उस नए भारत के लिए सूत्र के रूप में भी जिस तरीके से make in India, digital India, skill India, startup और स्टैंड अप जैसे बिंदुओं को मंत्र के रूप में हमको उन्होंने बताया है और जिस तरीके से आत्मनिर्भर भारत की बात कह करके अंततोगत्वा फाइव ट्रिलियन आर्थिक फाइव ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था को लेकर हम दुनिया के शिखर पर पहुंचेंगे। ये अर्थव्यवस्था फाइव ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था ये आपसे होकर के गुजरती है। इसलिए देश के प्रधानमंत्री जी अभी जब कुछ कह रहे थे कि ये जो मेरे स्वर्णिम भारत की नई शिक्षा नीति आई है, जो मेरा नया भारत है, उस नए भारत की आधारशिला होगी। ये जो नई शिक्षा नीति है वो नए भारत, स्वर्णिम भारत की आधारशिला होगी। और मुझे भरोसा है कि जब हम नई शिक्षा नीति की बात करते हैं, हम तमाम परिवर्तन लेकर के आए हैं। इसीलिए आपने देखा होगा कि दुनिया का ये सबसे बड़ा परामर्श हुआ है, दुनिया का। शायद आज तक कोई ही शिक्षा नीति ऐसी आई होगी जिसमें इतना व्यापक परिवर्तन हुआ। ढाई लाख ग्राम समितियों तक हम लोग गए। हम लोगों ने इस देश में यदि इसकी विशदता आप देखेंगे तो इस देश में आप एक हजार से भी अधिक विश्वविद्यालय हैं, आ, इस देश में पैंतालीस हजार से अधिक डिग्री कॉलेज हैं, इस देश में पंद्रह लाख से अधिक स्कूल हैं, एक करोड़ नौ लाख से अधिक अध्यापक हैं और कुल जितनी अमेरिका की जनसंख्या नहीं है उससे भी अधिक इस देश का छात्र और छात्रा है, तैतीस करोड़, तैतीस करोड़ से भी अधिक।
और इसलिए मैं समझता हूँ इतना बड़ा व्याप है, पूरी दुनिया का, दुनिया के लोकतंत्र का सबसे बड़ा देश हिंदुस्तान, ये आगे 25 वर्षों तक यंग इंडिया रहने वाला है। पूरा मैदान हमारे सामने है और हम जिस नई शिक्षा नीति को लेकर के आ रहे हैं, हमारे उद्योगपतियों के साथ जब हम पीछे के समय में चर्चा कर रहे थे तो उद्योगों का और हमारे आईआईटी का, इंजीनियरिंग कॉलेजों का और ट्रिपल आईटी का, आईआईएम का, ये पहले संबंध नहीं होता था। तो उद्योगों को क्या चाहिए आ, वो इधर पता नहीं था, इधर जो कोर्सेज होते थे वो उद्योगों को जरूरत नहीं होती थी। हमने इस खाई को तेजी से पाटा है। इस समय उद्योगों के साथ मिल करके हम नए पाठ्यक्रम तैयार करके आगे ला रहे हैं और इसमें भी ये कोशिश करेंगे कि 50 प्रतिशत तक जो ये छात्र है मेरा, वो जो चाहे आईआईएम का है और चाहे वो आईआईटी का है, ट्रिपल आईटी का है, ये पचास प्रतिशत उन उद्योगों के साथ जोड़ करके काम करे, वो उस वहाँ मैनेजमेंट दे के, वहाँ तकनीकी व्यवस्था दे के, वहाँ प्रौद्योगिकी का विकास करे, जो वो चाहता है वो प्रैक्टिकली रूप में करे और उसी ढंग का हम पाठ्यक्रम बना करके हम आगे बढ़ाना चाहते हैं। और वैसे भी जो नई शिक्षा नीति में हम लोग लाए हैं, तो नई शिक्षा नीति में आपको मालूम है कि हम तो छठवीं कक्षा से ही, आ, कक्षा छह से ही हम वोकेशनल स्ट्रीम, जो ये आ, आ, कौशल विकास की शिक्षा, हम छठवीं कक्षा से कौशल विकास की शिक्षा पर अपने को आधारित करना चाहते हैं। हम लोग शैक्षणिक, शिक्षणेतर और वोकेशनल, इन तीनों के गैप को खत्म करना चाहते हैं। शैक्षणिक तरीके से वो बहुत तेजी से आगे बढ़े, वो अन्य गतिविधियां चाहे खेल कूद हो, आ, उसके जीवन की तमाम सांस्कृतिक कार्यक्रम हो, ये हो, उनके जीवन की तमाम गतिविधियों के साथ वो जुड़ेगा। और वोकेशनल छठवीं से ही वो वो न केवल किताबों में वो व्यावसायिक शिक्षा पढ़ेगा, बल्कि इंटर्नशिप के साथ करेगा। वो जाएगा और जा करके वो गांव में जाएगा, वहां के लोकल चीजों से जुड़ेगा, मिलेगा और उसको अपने मन मस्तिष्क में संजो करके उस पर काम करना शुरू से शुरू होगा। जब स्कूली शिक्षा से बाहर निकलेगा तो वो ऐसा स्किल होकर के निकलेगा कि उसको दर दर कोई नहीं भटका सकता है। उसमें आत्मविश्वास होगा, उसमें कुछ कर गुजरने की अभीप्सा होगी। और जब वो और आगे बढ़ेगा और यदि उसको आगे तक जाना है तो उसी विषय पर वो एक मास्टरी लेकर के और शिखर को चूमेगा। और इसलिए हमने पीछे के दिनों में जब कोविड का समय था, तब हम लोगों ने जब हमारे आईआईटी में तमाम प्रकार के शोध और अनुसंधान हो रहे थे, तो हमने एक युक्ति पोर्टल बनाया। युक्ति पोर्टल पर जितने भी अनुसंधान हुए, आप भी विजिट कर सकते हैं। हमारा गौरव है इस बात का कि हमारे छात्रों में बहुत प्रखरता है। और जो प्रधानमंत्री जी ने कहा कि जब विषम स्थितियाँ हैं, चुनौतियाँ हैं, इन चुनौतियों के समय में मेरा युवा और क्या कर सकता है, तो मुझे उन नौजवानों का अभिनंदन करना है, उन फैकल्टी को अभिनंदन करना है जिन्होंने कोविड के समय जब लोग अभी भी सुरक्षा की दृष्टि से अपने घरों में होंगे, तब वो प्रयोगशाला में रात और दिन खप करके कहीं आ, आ, वो वेंटिलेटर बना रहे थे, तो कहीं मास्क बना रहे थे, कभी टेस्टिंग किट बना रहे थे, ड्रोन बना रहे थे, क्या क्या नहीं बनाया हमने अपने देश में उत्पादित भी किया और दुनिया को भी दिया। ये है हमारी ताकत और इसलिए हम इसको नीचे से ही नई शिक्षा नीति में ला रहे हैं। हम लोगों ने कृत्रिम बुद्धिमत्ता की बात की है। दुनिया में शायद हम पहला देश होंगे, पहला देश होंगे जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को छठवीं कक्षा से शुरू करेंगे, वोकेशनल भी और कृत्रिम बुद्धिमत्ता भी। तो इसको हम आगे बढ़ाएँगे और इस बच्चे को भी हम बाहर नहीं देना चाहते हैं, इसको पूरी तरीके से खुला रखना चाहते हैं। 360 डिग्री होलिस्टिक जो इसका मूल्यांकन करना चाहते हैं और इसको सर्टिफिकेट या ये केवल अक्षर ज्ञान और अंक ज्ञान के आधार पर हम इसका मूल्यांकन नहीं चाहते हैं। हम इसको रिपोर्ट कार्ड नहीं देना चाहते, अब अब हम इसको प्रोग्रेस कार्ड देना चाहते हैं। ये जो छात्र है, ये छात्र अपना भी मूल्यांकन करेगा, ये इसका अभिभावक भी इसका मूल्यांकन करेगा, इसका साथी भी इसका मूल्यांकन करेगा और इसके अध्यापक भी इसका मूल्यांकन करेंगे। अभिभावक, अध्यापक, स्वयं और साथी जब ये मूल्यांकन करेंगे तो उभर करके आएगी प्रतिभा, कहीं भी कोई कोर कसर नहीं रहेगी। और इसलिए बहुत खूबसूरती तरीके से हम इन सब चीजों को five plus three plus three plus four को लाए हैं। ऐसा नहीं कि टेन प्लस टू कर दिया, नीचे से लेकर के और ऊपर तक केवल एक ही ढर्रे पर शिक्षा चल रही है। अब वो मानसिकता खत्म हो जाएगी। अब तो उच्च शिक्षा में भी हमने छात्रों को पूरा छोड़ दिया, बहुत आजादी दे दी है। वो अपने मन का राजा होगा। बताओ क्या विषय छांटना चाहते हो, बताओ क्या विषय पढ़ना चाहते हो, बताओ किस विषय में आगे दौड़ना चाहते हो। आप छांटो तो आप विज्ञान के साहित्य साहित्य के विषय ले सकते हैं, आप इंजीनियरिंग के साथ संगीत ले, जो चाहे उन विषयों को आप लेकर के दौड़ सकते हो। आप किस चीज पर अपने को नंबर एक करना चाहते हो, ये बंधनों से मुक्त कर दिया अब हमने उस छात्र को, उसको उसके मन का राजा बना दिया। लेकिन मैं छात्रों आपसे कहना चाहता हूँ, राजा वही सकता है, वही हो सकता है, बना रह सकता है जिसमें प्रबंधन अच्छा हो, वही हो सकता है जो अपनी गुणवत्ता को बरकरार रखे, वही हो सकता है जो समय के साथ साथ अपने सामर्थ्य को भी बढ़ा सके। जब ये समय के साथ सामर्थ्य न बढ़ाएँ अपनी क्षमताओं का पूरा उपयोग न करें, समय को पहचानने की ताकत न हो और सबको साथ लेने की हिम्मत न हो, तो वो कभी राजा नहीं बन सकता है। और इसलिए अपने विजन के साथ जीवन और मरण के प्रश्नों पर भी शिखर तक पहुँचने की जो अभीप्सा होती है, जिज्ञासा होती है, जिजीविषा होती है, जिद्द होती है, तब जाकर के सफलताएँ मिलती हैं। मुझे भरोसा है मेरे हिंदुस्तान में ऐसी प्रतिभाओं की कमी नहीं है। हमने पूरी दुनिया को दिया है। ये लोग कहते हैं हिंदुस्तान को इस तरीके से हिंदुस्तान को बना दिया, नहीं नहीं, हिंदुस्तान में कुछ नहीं है। हमने कहा वो ही हिंदुस्तान को याद करना है। और इसलिए जो ये नई शिक्षा नीति है, वो ये नई शिक्षा नीति कहती है, क्योंकि अभी तो हिंदुस्तान को जाना ही नहीं, अभी तो हिंदुस्तान को हिंदुस्तान के लोग भी ठीक से नहीं जान पाए मेरे हिंदुस्तान नहीं क्या। हमारा जो अतीत है, ये सुश्रुत शल्य चिकित्सा का जनक इस धरती पर पैदा होता है। आयुषो वेदा आयुर्वेद को कहने वाला आज पूरी दुनिया आयुर्वेद के पीछे खड़ी हो गई। ये चरक इस धरती पर पैदा होता है। योग जिसके पीछे आज हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने जब विश्व के फलक पर यह कहा कि ये जो मनुष्य है, हम भारतवासी इस मनुष्य को खूबसूरत देखना चाहते हैं, स्वस्थ देखना चाहते हैं, और तब उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया का जो ये मानव है ये खुश रहना चाहिए, स्वस्थ रहना चाहिए, और उसके लिए यदि आपको अच्छा लगता है तो मेरे देश में जो ये योग है इसका उपयोग हो सकता है। पूरी दुनिया ने एक साथ इतिहास में पहली बार हुआ होगा जब एक सौ निन्यानवे देश चट्टान की तरह खड़े हो गए, और वो जो प्रस्ताव था वो प्रस्ताव नब्बे दिन के अंदर अंदर जो है आ, उसको स्वीकृत किया था पूरी दुनिया ने। तो योग हो चाहे आयुर्वेद हो चाहे आध्यात्म हो, ये कोविड के समय दुनिया ने महसूस किया इसको। अब वो जो पतंजलि का योग है, वो पतंजलि किस धरती पर पैदा हो, ये चाहे भा, भाषा के बारे में भा, आ, हो और चाहे वो किसी अनुसंधान के बारे में हो। आ, मैं समझता हूं कि ये भास्कराचार्य पूरी दुनिया में कौन नहीं जानता भास्कराचार्य को, कहते श्रेष्ठ वैज्ञानिक। आर्यभट्ट को कौन भूल जाएगा बताइए ना, दुनिया को क्या नहीं दिया आर्यभट्ट ने। और यदि मैं उन श्रृंखलाओं को कहूं अपने प्राचीन भारत के वैज्ञानिकों की, तो आज हमको गौरव महसूस होता है। हम उस अतीत को वर्तमान से जोड़ेंगे, इस वर्तमान को ज्ञान, विज्ञान, अनुसंधान, प्रौद्योगिकी के साथ नवाचार के रूप में विश्व के शिखर को चूमेंगे। ये है नई शिक्षा नीति। ये विश्व में मेरे भारत को ज्ञान की महाशक्ति के रूप में स्थापित करेगा। और इसलिए नौजवानों, ये इससे अच्छा मौका कुछ नहीं हो सकता है। हमको चुनौतियों का मुकाबला करते हुए आगे बढ़ना है, हमको छलांग मारनी है, हमको दुनिया के शिखर को पहुँचना है। हम हर क्षेत्र में अपने को साबित करेंगे। वैसे मेरे हिंदुस्तान ने पूरी दुनिया को लीडरशिप दी है। कौन सा क्षेत्र था जिसमें हमने लीडरशिप नहीं दी है? हाँ, व्यवस्था बस गुलामी की जंजीरों के कारण हम अपने को भूले, हमसे हमारी जड़ों को काटने की कोशिश की, हमारे उस ज्ञान विज्ञान अनुसंधान को ध्वस्त करने की कोशिश की। उस पर नहीं जाना चाहता हूं मैं, क्योंकि अब तो हमारा मौका है, हम उस चीज को भी पाटेंगे, हम अपनी जड़ों को और गहरा करेंगे। मैं कहना चाहता हूं नौजवानों, आपको विशेष करके, जिसमें ताकत होती है, ये जो जड़ें हैं, जिसने भी अपनी जड़ों को छोड़ा है वो कटी हुई पतंग की तरह हमेशा रहे। जैसे कटी हुई पतंग आसमान में तो जा रही है, लेकिन उसको पता नहीं कि उसका पतन कहाँ होगा, क्योंकि जमीन पर नहीं है, जुड़ी नहीं है, कट गई है जमीन से। होंगे बहुत सारे लोग जो बहुत बड़े बड़े पदों पर चले गए होंगे, लेकिन यदि वो अपनी जमीन को छोड़ दिया है तो उनका भी हश्र उसी कटी हुई पतंग की तरह होता है। और दूसरी बात, जड़ें जब गहरी होती हैं तो तमाम आंधी और तूफान भी आपको उखाड़ करके नहीं ले जा सकते। जैसे एक ठूंठ सा लंबा खड़ा पेड़ न किसी को छाया देता है और न फल देता है, और वो ठूंठ सा खड़ा रहता है तो एक छोटा सा हवा का झोंका उसको उठा करके बहा करके ले जाता है। लेकिन आपने देखा कि जो छोटा सा भी पेड़ होता है उसकी जड़ें गहरी होती हैं, उसमें फल भी लगते हैं, वो छांव भी देता है और उसमें तमाम आंधी और तूफान भी आते हैं तो उसको उखाड़ करके नहीं लेकर के जाते हैं, वो जम जमीन पर जुड़ा हुआ है। ऐसी जमीन से जुड़े हमारी मानसिकता चाहिए, हमारे संस्कार चाहिए और और प्रखरता तो शिखर की चाहिए। हम हमने तो असतो मा सदगमय की बात की है, हमने तमसो मा ज्योतिर्गमय की बात की है। हम तो ओम सेना भवतु सेना बनतु स वीर्यम करवावे तेजस्विनावधीतमस्तु मा वही द्विषामय। साथ चलने की ताकत है हमें, साथ पुरुषार्थ करने की ताकत है हमें। हमारे तो देश में एक अरुण यहाँ मधुमय देश हमारा, जहां पहुंच अनजान क्षितिज को मिलता एक सहारा। हम तो वो लोग हैं, हम तो दुनिया को सहारा देने के लिए हैं। और इसलिए मेरे छात्रों, आप सबको पता है कि अभी हम प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में बहुत तेजी से आगे बढ़ेंगे। हम लोगों ने अभी नेशनल एजुकेशन टेक्नोलॉजी फोरम का गठन करना है इस नई शिक्षा नीति के। हर क्षेत्र में हम प्रौद्योगिकी का उपयोग चाहते हैं। आप उस उसका प्रबंधन करना आपने आपने हमारे ज्ञान विज्ञान को, प्रौद्योगिकी को आपस में समन सामंजस्य बिठा करके, जैसे एक आदमी को कुछ आता है लेकिन दूसरे को कुछ नहीं आता, दूसरे को आता है लेकिन तीसरे को, यदि ये तीनों एक जगह मिल जाते हैं तो ऐसी चीज बन जाती है जिसकी कभी कल्पना ही नहीं कर सकते। इसलिए हमने भी अभी शोध और अनुसंधान में जो नेशनल रिसर्च फाउंडेशन की स्थापना कर रहे हैं, उससे पहले हम स्पार्क के तहत दुनिया के 127 शीर्ष विश्वविद्यालयों के साथ शोध और अनुसंधान कर रहे हैं। हम स्ट्राइड के तरह ये जिसकी मैं अभी बात कर रहा हूँ कि अंतर्विषयी शोध करेंगे, मिलकर के शोध करेंगे, उस दिशा में भी आगे हैं। इम्प्रिंट है, इम्प्रेस है, प्रधानमंत्री अध्येतावृत्ति है। और इसलिए आपने देखा होगा कि आसियान देशों के एक हज़ार से भी अधिक छात्र आज मेरे देश में अनुसंधान के लिए आ रहे हैं। हमने स्टडी इन इंडिया पूरी दुनिया के लोगों को बुलाया, आओ हमारे पास कुछ बहुत कुछ है देने के लिए, और अब तो स्टे इन इंडिया भी कर दिया। स्टे इन इंडिया इसलिए किया है कि यहाँ से साढ़े सात लाख से आठ लाख तक छात्र विदेशों में पढ़ाई के लिए जा रहे हैं। उनको लगता है कि जैसे सब भविष्य विदेशों में। और मेरा इस देश का, संजय जी, इस देश का डेढ़ लाख करोड़ रुपया प्रतिवर्ष विदेश में चला जाता है। मेरी प्रतिभा भी और मेरा पैसा भी, ये दोनों देश के काम नहीं आ रहे हैं। जो प्रतिभा बाहर चली गई वो दुनिया के देशों को शिखर पर ले जाने के लिए अपनी पूरी ऊर्जा का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप देखें ना, दुनिया के देशों का अध्ययन करेंगे तो उसकी आर्थिकी में, उसकी सामाजिकी में, उसकी उसकी शैक्षणिक क्षेत्र में इस हिंदुस्तान की प्रतिभाओं का कितना बड़ा योगदान है। आप यदि इसका अध्ययन करेंगे तो आपको आश्चर्य होगा। इसलिए मेरी गवर्नमेंट ने हमारे प्रधानमंत्री जी की अगुवाई में जो उनका हमको मार्गदर्शन मिला, स्टडी इन इंडिया और स्टे इन इंडिया, हम अपनी प्रतिभाओं को भी रोकेंगे, हम अपने पैसे को भी रोकेंगे। इसलिए हमने दुनिया के सौ से भी अधिक शीर्षस्थ विश्वविद्यालयों को हिंदुस्तान में आमंत्रित किया है, लेकिन वो हमारी शर्तों पर आएँगे, हम हम उनके साथ जुड़ेंगे। हमारा छात्र यहीं पर, उसको उधर जाने की जरूरत नहीं, यहीं पर आएगा। और वैसे छात्रों में आपको कहना चाहता हूं, ऐसा नहीं है कि हमें सामर्थ्य नहीं है, ऐसा नहीं है कि मेरी शैक्षणिक संस्थाओं में उत्कृष्टता नहीं है। यदि मेरे शैक्षणिक संस्थानों में उत्कृष्टता नहीं होती तो आज वो जितनी दुनिया की शीर्षस्थ कंपनियां हैं, आप चाहे गूगल हो चाहे माइक्रोसॉफ्ट हो, तमाम वो शीर्षस्थ कंपनियों के सीईओ कौन है? मेरे हिंदुस्तान की धरती पर पढ़ करके जाने वाला छात्र है। ये स्वयं सिद्धा। मैंने जब अपने आईआईटी को, आईआईएम के छात्रों की, पूर्व छात्रों की सूची निकाली तो मुझे गर्व के साथ कहना पड़ता है कि पूरी दुनिया में मेरी प्रतिभाएं छाई हुई हैं आज। ये हमारा टैलेंट, हम इसको टैलेंट भी रोकेंगे और पेटेंट भी रोकेंगे। अब टैलेंट के साथ पेटेंट जोड़ेंगे। हमने इस नई शिक्षा नीति में कई चीजों को क्रांतिकारी परिवर्तन लेकर के आए हैं और इसलिए मैं समझता हूं कि जो इस देश के भी सौ ऐसे विश्वविद्यालय हैं जो एनआईआरएफ में हंड्रेड एक हजार विश्वविद्यालय में जो टॉप हंड्रेड हैं, उनको हम ऑनलाइन परीक्षा, ऑनलाइन एजुकेशन के लिए भी आ, कोशिश कर रहे हैं कि उनको ऑनलाइन एजुकेशन भी आ, उनके माध्यम से हम करें। ये भी दुनिया का पहला देश होगा जो सौ से भी अधिक विश्वविद्यालय ऑनलाइन एजुकेशन पर आएँगे। अभी भी हम स्वयं स्वयं प्रभा, ई पाठशाला और एनडीएल और दीक्षा के माध्यम से दुनिया का सबसे बड़ा काम कर रहे हैं ऑनलाइन में। दुनिया की यदि संख्या के दृष्टि से देखा जाए तो दुनिया में हम पहला देश है। और ऐसी विषम स्थितियों में जब कोविड की ऐसी महामारी थी, तब भी हमने अपने 33 करोड़ छात्र छात्राओं को ऑनलाइन से जोड़ करके किसी तरीके से, हाँ अभी कुछ प्रतिशत ऐसा है जिस तक हम नहीं जा पाए, हम लोग तेजी से उस तक भी हमको पहुँचना है। बहुत सारे अभी बच्चे हमारे ऐसे हैं जिनके पास ना मोबाइल, स्मार्ट मोबाइल है और ना जिनके पास नेट की व्यवस्था है, और इसलिए हम उस दिशा में लगातार आगे आ रहे हैं। और मैं आह्वान करना चाहता हूँ AIMA को कि वो इस दिशा में आगे आए, आपकी आपकी टीम आगे आए, ये जो नई शिक्षा नीति है आ, उसमें उसकी खूबसूरती को आगे बढ़ाए। हम लोगों ने तो आ, छात्र को विषय जहाँ चुनने की का मौका दिया, वहाँ डिजिटल लॉकर्स भी उसको दे दिया है। हमने ये कह दिया कि उसको आ, ये सुविधा देके उसकी क्रेडिट बैंक बनाए बनाने की। यदि वो चार वर्ष का भी कोर्स है और परिस्थिति वश यदि एक वर्ष या दो वर्ष में छोड़ना चाहता है तो वो मेहनत उसकी खत्म नहीं होने देंगे। वो, वो उसका जो क्रेडिट बैंक है उसका वह वहाँ रहेगा। यदि एक साल में जा रहा है तो उसमें उसको सर्टिफिकेट देंगे, दो साल में जा रहा है तो डिप्लोमा देंगे, तीन साल में जाएगा तो डिग्री देंगे। और यदि वो बीच में छोड़ के जा रहा है और दोबारा वो अपने करियर को वहीं से शुरू करना चाहता है तो आकर बेहिचक बेरोक टोक वहीं से शुरू कर सकता है। उसका जो जो क्रेडिट जहाँ पर वो खड़ा था वो अपने बैंक से निकाल सकता है और उसको आगे बढ़ा सकता है। और डिजी लॉकर्स में उसके जितने सर्टिफिकेट्स हैं, उसके अंक तालिकाएँ, ये सब एक जगह संग्रहित होगा। वो दुनिया में कहीं भी जाए उसको कहीं भटकने की जरूरत नहीं, उसको जब चाहे सर्टिफिकेट निकाले, जब चाहे वो प्रमाणिक होगा दुनिया के लिए। ये व्यवस्था दे रहे हैं। और जो स्वायत्तता है इसको भी हम पूरी तरीके से दे रहे हैं। हम स्वायत्तता के हमेशा पक्षधर हैं और इसलिए हमने ये कहा कि चरणबद्ध तरीके से किस तरीके से इन कॉलेजों को हम स्वायत्तता दे सकते हैं। उच्च शिक्षा आयोग, एक उच्च शिक्षा आयोग हम ला रहे हैं जिसके तहत चार काउंसिल होंगी। एक पाठ्यक्रम का और उसका सारा निर्धारण करेगा, दूसरा उसका प्रशासनिक तरीके से उसका क्रियान्वयन करेगा जो केवल क्रियान्वयन होगा, तीसरा उसका मूल्यांकन करेगा, तीसरा मूल्यांकन बेहतर तरीके से कैसे उठ सकते हैं और लगातार मूल्यांकन की प्रक्रिया से गुजरेगा, और चौथा उसके वित्तीय प्रबंधन जो अनुदान इत्यादि होता है वो चौथा। ये चारों काउंसिल एक छत के नीचे रहेंगी और जो तेजी से काम करती रहेंगी। तो इसलिए हम लोगों ने आमूलचूल परिवर्तन किया है। उच्च शिक्षा और स्कूली शिक्षा की जो प्रणालियों में है वो परिवर्तनकारी सुधारों के साथ हम इस नई शिक्षा नीति को लाए हैं। और इसलिए मैं ये समझता हूँ कि आ, जो आज आपका दीक्षांत समारोह है, इस दीक्षांत समारोह में और इस संस्थान की इतनी लंबी यात्रा में मैं आप सबको बहुत बधाई देना चाहता हूँ, प्रबंधन को भी बहुत बधाई देना चाहता हूँ। और मुझे भरोसा है कि जिस तरीके से हम इस NEP में चाहे बहु विषयक होंगे, चाहे वोकेशनल ट्रेनिंग का विषय होगा, चाहे स्टडी स्टडी इन इंडिया का एक ब्रांड होगा, स्वायत्तता का के संस्थान होंगे, और जैसे उच्च शिक्षा में रिफॉर्म लेकर के, बड़े परिवर्तन लेकर के हम आए हैं, वैसे इंटर्नशिप जैसे चीज़ों को रेगुलर लेकर के आए हैं। हम नेशनल रिसर्च फाउंडेशन को लेकर के आए हैं, नेशनल एजुकेशन तकनीकी फोरम को लेकर के आ रहे हैं। रोजगार परक शिक्षा कैसे हो सकती है, मूल्य परक शिक्षा कैसे होती है, और इसलिए इस समय आपको हमने विकल्प भी दिए हैं, ये अवसर भी दिए हैं, आशावादी भी है ये और संगठनवादी भी है। और इसलिए सभी चीज आपको जहां तक आप दौड़ सकते हैं, दौड़ना चाहते हैं, आपके लिए पूरा का पूरा मैदान खाली है। मुझे खुशी होती है कि आप दीक्षांत समारोह में आज हम सब लोग मिल करके अपनी नई शिक्षा नीति, जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 है, जो दुनिया के खूबसूरत नीति है, जिसको पूरे देश ने एकजुट होकर के और मस्ती के साथ, उत्सव के साथ जिसका स्वागत किया है, वो निश्चित रूप में धरती पर क्रियान्वित होगी और ऐसी होगी। इसमें जो ये होगी, इसमें लोकल भी है, ग्लोबल ग्लोबल भी है, इसमें लोकस भी होगा तो इस पर फोकस भी होगा, ये इसमें टैलेंट भी पैदा करेगा और टैलेंट का विस्तार भी करेगा। तो मुझे लगता है जहां ये सभी बिंदुओं से जुड़ करके होगी तो जो प्रबंधन है वो इसकी आत्मा के रूप में काम करेगा। जो ये प्रबंधन है, चाहे वो ये जो मैनेजमेंट का है, ये मैनेजमेंट किस तरीके से आगे बढ़ाया जा सकता है इसको, ये बहुत जरूरी है। और इसलिए मैं आज सभी छात्रों को इस बात के लिए बधाई देता हूँ कि आप पूरी दुनिया में छाएं, जो हमारे भारतीय जीवन मूल्य हैं उनको लेकर के साथ बढ़ें और आप विश्व में इसको अपनी विधा को आगे बढ़ा करके जाएं। विश्व पटल पर हमको जाना है। आज भी हम क्यूएस रैंकिंग हो चाहे टाइम्स रैंकिंग हो, आज हम अब छलांग मारने की स्थिति में। आईओई की जैसे अनिल जी को मैं सुन रहा था, उन्होंने बताया कि हमने कुछ उत्कृष्ट संस्थान अभी छांटे हैं जो विश्व के रैंकिंग में श्रेष्ठ पर जाएंगे, लेकिन हमारा अंतिम छोर पर बैठे रहने वाला छात्र और अंतिम छोर पर भी खड़ा कोई संस्थान, उसको भी मुझे उसी स्तर पर लेकर के जाना है और पूरी ताकत के साथ लेकर के जाना है। मुझे लगता है कि जो आ, मैं विशेष बधाई देना चाहता हूँ, जो गोल्ड मेडल आ, जो आ, बच्चों ने आ, आज प्राप्त आ, किया है, एक तो मशरूम आलम, उसको और उसके परिवार को बहुत मैं बधाई देना चाहता हूँ। काजोल पुरुषोत्तम नायर, काजोल मैं आपको भी शुभकामना दे रहा हूँ, आपको और आपके परिवार को बहुत सारी बधाई दे रहा हूँ। और मुझे लगता है कि खातून सही, शहीदा खातून उसको भी आज दो, एक साथ दो मिल रहे हैं खातून। खातून मेरी शुभकामना, तुम बहुत प्रतिभाशाली हो और तुमको दो दो गोल्ड मेडल मिल रहे हैं तो ये सबके लिए बहुत गर्व की बात है। और तुम्हारे अगल बगल में जो मुझे सुन रहे होंगे वो भी तुम्हारे लिए तालियों की गड़गड़ाहट से तुम्हारा स्वागत कर रहे होंगे। और इसलिए जो ये आ, आपको विनोद भी आज इस मेडल पाने वाले लोगों में और जितने भी लोग आज मेडल पा रहे हैं, पीएचडी पा रहे हैं, डिप्लोमा पा रहे हैं, सर्टिफिकेट पा रहे हैं, मैं आप सबको बहुत बधाई। आज का दिन आपकी जिंदगी में एक ऐसा महत्वपूर्ण दिन होगा जब वो गौरवान्वित करेगा। और जो आज हम सब लोग आपको बधाई देने के लिए मेरे प्रिय छात्र छात्राओं एकत्रित हुए हैं, हमें आप पर गर्व होगा। आप ऐसा काम करें कि दोबारा इसी संस्थान में आकर के हम आपको अभिनंदन कर सकें कि हाँ, हमारी इस हीरा ने पूरी दुनिया में हमारा माथा ऊंचा किया है। सब कुछ हो सकता है, इच्छा शक्ति की जरूरत है, सब कुछ हो सकता है, मेहनत की जरूरत है, सब कुछ हो सकता है, अपने विजन को दूर तक ले जाने की जरूरत है। और अटल जी बोलते थे हमेशा, छोटे मन वाला कभी बड़ा नहीं हो सकता और छोटे तन वाला, टूटे तन वाला कभी खड़ा नहीं हो सकता। ये जो छोटा मन होता है, छोटा मन में छोटा विचार, विचार जब बड़ा विचार तभी आदमी बड़ा हो सकता है। तो बड़े विचार के लिए बड़ा मन चाहिए, बड़ा दिल चाहिए, बड़ा संघर्ष चाहिए, बहुत धैर्य चाहिए और शिखर का समर्पण चाहिए, और तो जाकर के आदमी बड़ा बनेगा, बड़े विजन के साथ आगे बढ़ेगा। और मुझे भरोसा है, जैसे मैंने पहले भी कहा कि हम पूरी दुनिया के लिए इस देश की धरती पर पैदा हुए हैं, तो हमारा विजन उतना ही बड़ा है। जब बड़ा बड़े दूर तक जाएंगे तो फिर ताकत के साथ दूसरे को संरक्षण कमजोर आदमी नहीं दे सकता, दूसरों को संरक्षण देगा तो पहले आत्मविश्वास से भरा हो, ताकतशाली हो, विजनरी हो, मिशनरी हो, जिस पर लोग भरोसा कर सकें। और ये जो नई शिक्षा नीति है ऐसे विजनरी लोगों को तैयार करने के लिए आई है। फिर मेरा भारत जो पूरे विश्व में एक स्वर्णिम भारत के रूप में पहचाना जाएगा। और मोदी जी के नेतृत्व में उन्होंने अभी भी कहा है, कुछ लोगों को ये शंका थी, नहीं नहीं नीति तो बहुत अच्छी है लेकिन वो क्रियान्वित हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी। तो अभी कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री जी जब सारे देश के एक हजार से भी अधिक विश्वविद्यालयों के कुलपतियों से मिले थे और पैंतालीस हजार से भी अधिक डिग्री कॉलेजों के साथ मिले थे, तो उन्होंने कहा कि इस गवर्नमेंट में इच्छा शक्ति की कमी नहीं है। उनकी शंका निर्मूल साबित होंगी, क्योंकि हम रात दिन खप करके इस शिक्षा नीति को उसके ज़मीन तक क्रियान्वित करेंगे, अंतिम व्यक्ति तक करेंगे। और उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि मैं चट्टान की तरह आपके साथ खड़ा हूँ, आप इसको क्रियान्वित करिए। तो इससे बड़ा आशीर्वाद इस नई शिक्षा नीति को क्या हो सकता है। उन्होंने ये भी कहा कि क्या सोचना है, आ, इसको अब भूल जाओ, कैसे सोचना है, आगे बढ़ो। क्या से कैसे, क्या तो क्या तो है ही, वो तो अपने साथ पीछे, अब कैसे सोचना और कहाँ जाना है, और जाना है तो छलांग मारनी है, उसके लिए रास्ता भी बनाना है। मैं आ, आपने मुझको याद किया है और आ, आप भी आ, पूरे तन्मयता के साथ इस नई शिक्षा नीति को आ, और आगे कैसे करके चर्चा में लाएँ, ताकि उद्योग, मेरे छात्र सब मिल करके आगे बढ़ सकें और हम मैनेजमेंट के दिशा में, क्योंकि जब फाइव ट्रिलियन डॉलर की आर्थिकी होगी उस दिन इस देश को कम से कम डेढ़ लाख से लेकर के दो लाख तक अच्छे प्रबंधन वाले लोग चाहिए, अच्छे मैनेजर चाहिए, अच्छे प्रतिभाशाली मैनेजमेंट को करने वाली प्रखरता से युक्त ऐसे युवा चाहिए। और इसलिए आपका संस्थान इस दिशा में यशस्वी हो, मेरी शुभकामना। बहुत बहुत धन्यवाद।